takuliautotalks की एक और नई वीडियो में दोस्तों आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। तो दोस्तों अभी जो देख रहे हैं आप, सबसे popular sub four metre compact SUV, एक तरीके से आप इसे ना ब्रेजा है ये, ये तो पता ही होगा आपको, देखने में पता ही लग गया है। लेकिन ब्रेजा इस सेगमेंट में ना एक ऑलराउंडर जो है गाड़ी है, मतलब जिसे थोड़ी सेफ्टी भी चाहिए, थोड़ा माइलेज भी चाहिए, थोड़े बहुत फीचर्स भी चाहिए, तो ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें देखने को मिल जाती हैं। तो फटाफट से बात करते हैं अब यहाँ पर नई प्राइसिंग, जो मतलब 2023 से पता ही है आपको, हर जो कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां हैं प्राइस कुछ ना कुछ बढ़ाती हैं, तो ब्रेजा की भी जो है प्राइसें बढ़ी हैं। तो अब क्या रहती है इसकी प्राइस, सबसे पहले सुन लीजिए। सबसे बेस जो कि एल एक्स आई है, बहुत ही कम देखने को मिलता है, चर्चाओं में तो रहता ही है, लोग उसे थोड़ा बहुत पसंद भी करते हैं, क्योंकि पहले जो है ये वो जो बेस है एल एक्स आई सात निन्यानवे का, सात लाख निन्यानवे हज़ार का एक शोरूम में कॉस्ट करता था, लेकिन अब वो बढ़ के हो चुका है आपका आठ लाख उन्नीस हज़ार रुपये का एक शोरूम। तो मतलब पूरे पूरे बीस हज़ार रुपये जो है बेस पे बढ़ाए गए हैं। लेकिन अभी आपके सामने है ये इसका वी एक्स आई वेरिएंट, और वी एक्स आई ये Base Automatic में है, ऑटोमेटिक में अभी आप ये वेरिएंट देख रहे हैं। तो अब इसके बाद जो है एल एक्स आई से अगर मैं बात करूँ तो इसके बाद ज़्यादा रुपये नहीं बढ़ाए इन्होंने, मात्र आठ आठ हज़ार रुपये बाकी के हर एक वेरिएंट में जो है बढ़े हुए आपको मिल जाएंगे। तो प्राइसिंग अभी आपके सामने लिखी है हर एक वेरिएंट की। तो ये जो अभी आपके सामने है वी एक्स आई, वो भी जो है अगर मैं बात करूँ ये ऑटोमेटिक में सिक्स स्पीड के जो है ऑटोमेटिक जो इसमें टॉर्क कन्वर्टर का मिलता है, ग्यारह लाख चार हज़ार पाँच सौ इसकी एक्स शोरूम रहती है, जो कि पहले से आठ हज़ार रुपये बढ़ चुकी है। अब ऑटोमेटिक भी गाड़ियाँ ना लेना एक तरीके से थोड़ा, जिस हिसाब से गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा ही जो है कह सकते हैं आपके सिटी में चलते हुए देखने को मिलेंगे, तो उस हिसाब से मैनुअल थोड़ा थका देने वाली वाली गाड़ियाँ लगती हैं, तो ऑटोमेटिक भी प्रेफर करते हैं। तो इसमें ऑटोमेटिक लेने जाएंगे तो यही आपका वेरिएंट वी एक्स आई से आपको स्टार्ट करना पड़ेगा, जो कि अब ग्यारह लाख चार हज़ार पाँच सौ का एक शोरूम में कॉस्ट कर रहा है। तो मेन मेन चीज़ें जो चाहिए वो इसमें तो रहती रहती हैं। इसमें कुछ एसेसरीज़ भी लगाई गई हैं, क्योंकि मेन एसेसरीज़ भी तो बहुत लगा के देनी ज़रूरी है डीलरशिप वालों को। तो ये सारी चीज़ें ये आप देख रहे हैं, ये लगवाना चाहें, देखो लगती तो थोड़ी बहुत ठीक है, जिन्हें ऐसी चमकने वाली चीज़ें अच्छी लगती हैं तो वो लगवा सकता है इसमें। बाकी कोई ऐसा खास इसमें फॉग लैम्प्स लगा दिए हैं, ये बढ़िया चीज़ करी गई है। डीलरशिप से लगाए हैं तो वारंटी अवॉइड का कोई सीन भी नहीं है। प्रोजेक्टर में इसमें हेलोजन दे दिए जाते हैं, इंडिकेटर्स यहाँ रहेंगे, एक छोटी लैंप यहाँ पे देखने को मिलती है। क्रोम का आपको जो यहाँ पे ट्रीटमेंट यहाँ पे देखने को मिलेगा। सुजुकी का बीच में लोगो कुछ ऐसा रहता है। तो फ्रंट से कुछ ऐसी लगती है ब्रेजा। वैसे अगर, अगर आप थोड़ी सी प्राइस ज़्यादा देके वी एक्स आई भी लेते ना, तो मेरे ख्याल से अगर आप आफ्टर मार्केट का कोई झाड़ पालना नहीं चाहते हैं कि यार ये करवाना है वो करवाना है, तो फिर भी वी एक्स आई में कुछ ना कुछ देखो फॉग लैम्प्स और बैक कैमरा तो वो भी नहीं मिलेगा। तो एल एक्स आई मिल जाता है विदाउट प्रीमियम दिए, कुछ एसेसरीज ज़्यादा ना ठुकवा के, तब तो आप वो ले सकते हैं, वरना फिर इसकी और वी में भी जाना ही पड़ेगा आपको। साइड से आप देखें तो साइड से वही अंडर फोर मीटर की पूरी लेंथ रहती है। इसमें टायर प्रोफाइल 215 60 आर 16 की दी जाती है, ये अच्छा है। टॉप से लेके बेस तक यही मिलेगी। एलॉय भी डलवाना चाहते हैं इन्हीं टायरों में आप डलवा सकते हैं। एम आर एफ के टायर है, फ्रंट में डिस्क, रियर में ड्रम आती है। वो आर पी पे इंडिकेटर मिल जाता है। फोल्ड भी जो है इलेक्ट्रिकली हो जाते हैं, एडजस्ट भी इलेक्ट्रिकली हो जाते हैं। ये भी आजकल ज़रूरत की चीज़ हो चुकी है आजकल, क्योंकि कहाँ मैनुअली जो है उस तरफ का कहाँ एडजस्ट करता फिरेगा ड्राइवर, तो ये चीज़ भी इसमें मिल जाती है। नीचे थोड़ा ब्लैक शेड दे रखा है यहाँ पर। ये सनवाइज़र, डोर वाइज़र अगर लगाना चाहते हैं, रेन वाइज़र, तो ये भी आप लगा सकते हैं। जैसे ही आप पीछे आते हैं तो पीछे का इसका लुक देखने वाला बनता है। इस बार जो काम किया है ना, पीछे लुक काफ़ी अच्छा आता है, खासकर इन एलईडी जो है पीछे जो है बैक लैम्प से काफ़ी एलईडी में प्यारी लगती हैं। इवॉक वाला फील थोड़ा बहुत आपको इसमें मिल जाएगा, जो कि काफ़ी रियर से एक अट्रैक्टिव लुक लगता है। डिफॉगर मिलना स्टार्ट हो जाता है वी एक्स आई से। ऊपर हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प, आपको शार्क फिन एंटीना, स्पॉइलर, ये सारी चीज़ें मिलती हैं। और ये रहता है इसके चार रिवर्स पार्किंग सेंसर। अब इसमें अगर आप वी एक्स आई लेते हैं तो आपको कैमरा नहीं मिलने वाला, ये आपको जो है इसमें लगवाना ही पड़ेगा। बूट स्पेस की बात करें तो बूट स्पेस कुछ इतना रहेगा, 328 लीटर का। पार्शल ट्रे इसमें भी नहीं आती वी एक्स आई में, ये आपको लगवानी पड़ेगी। यहाँ कुछ सारी चीज़ें, लैंप वैम्प कुछ नहीं है, यहाँ पे हुक दे रखा है। बाकी ये व्हील कैप होंगे, क्योंकि इसमें व्हील कैप अभी लगे नहीं है। तो ऐसा रहता है पूरा इंटीरियर। अभी जो है एक्सटीरियर, इंटीरियर की बात करते हैं फटाफट से। इंटीरियर में जाके तो बेस वेरिएंट ये है ऑटोमेटिक में, स्मार्ट हाइब्रिड इंजन है। अब इंजन की बात करें ना तो आप सोचेंगे कि यार हमें परफॉर्मेंस भी मिले इसमें और जो है रिफाइनमेंट भी मिले, माइलेज भी मिले, तो ऐसा पॉसिबल नहीं। इसमें आपको दो चीज़ें मिलेंगी, एक रिफाइनमेंट और एक जो है माइलेज। ये अच्छी चीज़ मिलेगी। अगर परफॉर्मेंस चाहते हैं तब तो आपके लिए X U V three double O है ही है। उसमें इंजन भी काफ़ी कह सकते हैं ना अच्छा खासा परफॉर्मेंस जो है उसमें मिल जाती है, तो कि लेकिन माइलेज वहाँ आपको अच्छी खासी नहीं मिलेगी। अब यहाँ से स्टार्ट करी मैंने तो ये स्टार्ट हो चुकी है। इंजन की जो है आपको साउंड सुनाता हूँ एक बार, बाहर से सुनिए तो बहुत ही मिनिमाइज आउट जो है साउंड सुनने को देखने को मिलेगी। यहीं से आपको इंजन दिखाता हूँ। तो इंजन की रिफाइनमेंट तो है यार, वाकई में मानना तो पड़ेगा। कई कबार ऐसा होता है दो बार सेल्फ मार देते हैं लोग, फिर किरकिर आवाज़ सुनने को ही मिलती है। ऊपर आपको ऐसे इंसुलेशन और जो है यहाँ पर ये मिलता है 1.5 लीटर का डुअल जेट इंजन, जो कि 102 bhp आपकी जो है 136.8 न्यूटन मीटर टॉर्क संग प्रोड्यूस करता है। वैसे तो 20 के आसपास माइलेज क्लेम करते हैं, 17 से 18 का ऑन हाईवे पे आप इसे अगर अच्छे से चलाते हैं तो ले सक पाएंगे।
अब यहाँ इंटीरियर में चलें ज़रा, तो इंटीरियर में यहाँ से एंटर करेंगे तो पूरा ब्लैक इंटीरियर रहता है यहाँ पे। तो ऐसा कुछ फैब्रिक, थोड़ा ये लेदरेट नहीं फैब्रिक में मिलेगा। चारों पावर विंडो हैं, एडजस्ट कर लेंगे ओ आर बी एम से इलेक्ट्रिकली एडजस्ट और फोल्ड दोनों कर सकते हैं। और यहाँ पे ई एस पी भी मिलता है इसमें, और यहाँ पे फॉग लैम्प्स के यहाँ पे स्विच यहाँ पे इंस्टॉल किया है, तो ये काफ़ी सही लगा, लग भी नहीं रहा है आफ्टर मार्केट टाइप, मतलब डीलरशिप से ही लगाए हैं इसमें fog lamps. Idle start stop और हेडलाइट की beam, height adjustable seat V X I में मिलेगी। और दो सेंटर रिमोट लॉकिंग चाबियाँ तो बेस से ही मिल जाती हैं। और बाकी स्टीयरिंग कुछ ऐसा रहता है एकदम स्मूथ सा, टिल्ट एडजस्टमेंट सिर्फ आपको स्टीयरिंग पे आपको मिल जाता है। और पैडल शिफ्टर भी दे दिए जाते हैं यार, ये काफ़ी सही चीज़ है ऑटोमेटिक में, क्योंकि सिक्स स्पीड का टॉर्क कन्वर्टर मिल रहा है, तो यहाँ पे आपको पैडल शिफ्टर भी प्रॉपर दिए गए हैं इसमें। तो ऐसा रहता है इसका पूरा इंटीरियर। बाकी सेफ्टी फीचर्स की बात करें, सेफ्टी जो है पुरानी ब्रेजा में सही थी, तो इसमें भी मान के चलिए फोर स्टार तो आप, वैसे तो क्रैश टेस्ट नहीं हुआ है, फोर स्टार आप कह सकते हैं इसे। A B S E B D आपको जो है इसमें मिलेगा, डुअल एयरबैग्स मिलते हैं, और साथ ही साथ जो है इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल जो कि यहाँ पे आपको मैंने दिखाया था ये मिल जाएगा, हिल असिस्ट, ये चीज़ें इसमें मिल जाती हैं। और smart play studio, Android Auto, Apple CarPlay wirelessly connect करेंगे आप इसमें, बैक कैमरा तो है नहीं, वो लगवाएंगे। ऑटोमेटिक एसी, बारह वोल्ट का एक सॉकेट और यूएसबी ऑक्स का यहाँ दिया गया है। ये इसका पार्क रिवर्स न्यूट्रल ड्राइव, यहाँ से मैनुअली शिफ्ट, यहाँ से आप जो है पैडल शिफ्टर से कर सकते हैं। हैंड ब्रेक, बाकी ये सारी चीज़ें बीच में यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। आर्म रेस्ट कुछ नहीं मिलता वी एक्स आई में, ऊपर डेनाड I R V M, और ये है इसका सनवाइज़र, ये वैनिटी मिरर वाला यहाँ पे दिया गया है। पीछे आपको लैंप कुछ ऐसी देखने को मिलती है, और रियर एसी वेंट भी यहाँ पर आ जाता है जो कि आपको देखने को मिलेगा ऐसा। और लेकिन पीछे कोई भी चार्जिंग सॉकेट नहीं है, तो यहाँ थोड़ी बहुत करनी पड़ेगी मेहनत। और सीट कवर इसमें लगाए गए हैं, नहीं आते हैं, फैब्रिक में ही सीटें आती हैं टॉप तक। और एडजस्टेबल हेडरेस्ट वी एक्स आई से मिलना स्टार्ट हो जाते हैं। तो पीछे की बात करूं, पीछे तो मेरे जैसे तीन आ सकते हैं बैठने बैठ के, ठीक ठाक है। जैसे जो है आपने बहुत वीडियो देखी ली होंगी, लेकिन मेन जो मेन इसकी अपडेटेड प्राइस बनाने के लिए, बताने के लिए जो है आज की वीडियो थी, पता लग गया होगा। बेस वेरिएंट में जो बढ़ाए हैं प्राइस बीस हज़ार रुपये बढ़ाए हैं, बाकी के इससे ऊपर के वेरिएंट में आठ आठ हज़ार रुपये जो है ब्रेजा दो हज़ार तेईस की प्राइसिंग में आपको बढ़े हुए देखने को मिलेंगे। अब बेस वेरिएंट वैसे तो अब भी फ़िलहाल थोड़ा बहुत रखता है वैल्यू फॉर मनी, मतलब एक तरीके से जो काम करवाना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग, क्योंकि मेन मेन एक स्क्रीन एड ऑन करवानी है आपको, और आपको फॉग लैम्प्स लगवाने हैं, बैक कैमरा लगवाना है, बस इतना करवा देते हैं तो एक मेन चीज़ जो चाहिए कार में वो सारी चीज़ें जो है देखने को मिल जाती हैं। तो ये थी आज की वीडियो दोस्तों ब्रेजा के बारे में, अपडेटेड प्राइस के बारे में। ये था इसका बेस वेरिएंट ऑटोमेटिक में। वीडियो पसंद आई लाइक शेयर कमेंट दोस्तों जरूर कर देना। मिलते हैं एक और ऐसी नई वीडियो के साथ में।